जय हिंद। इस वीडियो में लोग Manali Petrochemicals लिमिटेड कंपनी पर बात करेंगे। देखिए, यह एक ऐसा पेनी स्टॉक है जो अब एक मल्टी बैगर स्टॉक बन चुका है। हालांकि इसमें पिछले एक दो दिनों से गिरावट भी देखी जा रही है, तो इस गिरावट के पीछे का कारण के बारे में बात करेंगे। साथ में यह भी बताएंगे कि अब हमें आगे इस कंपनी में क्या करना है तथा इस कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ आगे क्या है, कितना आगे जा सकता है। साथ में अभी बताऊंगा कि नए लोगों के लिए इस कंपनी में क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या उन्हें इस लेवल पर अभी इस कंपनी में एंट्री लेना चाहिए या अभी नहीं लेना चाहिए। हर एक चीज़ पर तसल्ली और तफसील से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, ये जो Manali Petrochemicals लिमिटेड कंपनी है काम क्या करती है, तो नाम में ही केमिकल्स लगा है, यानी कि केमिकल सेक्टर से बिलोंग करती है। और मैं अपने हर एक वीडियो में बताता हूँ कि एफएमसीजी तथा फार्मा सेक्टर के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर है केमिकल सेक्टर है आज के समय में। ठीक है, किसी भी समय किसी भी परिस्थिति में जो एफएमसीजी कंपनी है, जो फार्मा सेक्टर की कंपनी है और जो केमिकल सेक्टर की कंपनी कभी बंद नहीं होगी। ओके, आप समझिए, इसका मार्केट कैप है उन्नीस सौ करोड़, यानी कि यह एक स्मॉल कैप कंपनी है। और शेयर प्राइस देखेंगे तो एक सौ दस रुपया है। हालांकि एक दो दिनों से इसमें गिरावट देखा जा रहा है, लेकिन ये कोई मतलब बहुत चिंता की बात नहीं है। देखिए, हाई लगा चुका है एक सौ उनतालीस रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम एक सौ उनतालीस रुपये आया है, क्योंकि ये देखिए इसका ऑल टाइम हाई है और ये हाई बनाया इसी साल अक्टूबर में। मतलब इस कंपनी का शेयर प्राइस जब से शेयर बाजार में लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक अधिकतम एक सौ उनतालीस रुपये के आसपास आया है, जो कि पिछले ही साल अक्टूबर के माह में आया था। उसके बाद से कंपनी का शेयर प्राइस डाउन जाने लगा और डाउन गया तो कुछ समय तक साइडवेज रेंज में ट्रेड किया। हालांकि अभी एक दो दिनों से इसमें गिरावट देखा जा रहा है। तो आप समझिए आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, क्योंकि अभी आपको पता होगा कुछ समय पहले तक यह कंपनी एएसएम लिस्ट में था, अभी अभी एएसएम लिस्ट से बाहर निकला है। थोड़ा इसमें समय दीजिए, फिर सब ठीक हो जाएगा। हालांकि अभी भी देखेंगे तो गिरावट हो रहा है, लेकिन फिर भी एक सप्ताह का रिटर्न इसका पॉजिटिव है, लगभग साढ़े तीन परसेंट। एक माह में अभी लगभग सोलह पॉइंट एक पाँच परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। एक साल का रिटर्न लगभग पचासी परसेंट के आसपास इस कंपनी का पॉजिटिव में है। तो चिंता और घबराने की कोई बात नहीं है। सबसे अच्छी और काम की बात यह है कि इस, इसका जो पीई रेशियो देखिए नौ पॉइंट चार चार है। आपको पता है किसी भी कंपनी का पीई रेशियो जितना कम रहे अच्छा माना जाता है, हालांकि निगेटिव में नहीं होना चाहिए। तो इसका पीई रेशियो निगेटिव में नहीं, लगभग दस के आसपास है। और इस मतलब जो केमिकल सेक्टर है, इस सेक्टर का पीई रेशियो देखिए चौबीस पॉइंट चार नौ के आसपास है। मतलब अभी इसका जो पीई रेशियो है कंपनी का अपने सेक्टर के पीई रेशियो से भी काफ़ी कम है। आसान भाषा में कहें तो अभी इसमें एंट्री लेने का परफेक्ट टाइम है। अगर आप इसमें नया एंट्री लेने के बारे में सोच रहे हैं तो इसके बारे में विचार कर सकते हैं। हालांकि अगर आप आरएसआई देखेंगे तो आरएसआई साठ के आसपास है। सिर्फ पीई रेशियो देख के किसी कंपनी में एंट्री नहीं मारना चाहिए। हालांकि यह एक मतलब सिंबल होता है कि अभी सही समय है। तो देखिए आरएसआई साठ के आसपास है, इस लेवल पर बाई करने के लिए जो समझदार लोग होते हैं नहीं कहेंगे, आप थोड़ा वेट कीजिए। आरएसआई हल्का डाउन, अगर आपको आरएसआई नहीं समझ में आता तो आप शेयर प्राइस देखते रहे। शेयर प्राइस अगर नब्बे के आसपास आता है तो वहाँ पर आप एंट्री ले लीजिएगा। इसलिए मैं यहाँ लिख भी दिया हूँ, शेयर प्राइस नब्बे के आसपास आएगा तो आप इस कंपनी में बेशक एंट्री ले सकते हैं। कंपनी ठीक है, फंडामेंटल ठीक है, बिजनेस मॉडल ठीक है। हालांकि जो भी कीजिएगा अपने रिसर्च और एनालिसिस पहले कर लीजिएगा, किसी के कहने पर एंट्री नहीं लीजिएगा। अब आगे समझिए, सबसे मजेदार बात इस कंपनी के बारे में यह है कि इसका बुक वैल्यू पचास रुपये से भी अधिक है। मैं बार बार कहता हूँ किसी भी कंपनी में किसी भी कंपनी का बुक वैल्यू जितना अधिक रहे उतना अच्छा होता है और पीई रेशियो कम होना चाहिए। बुक वैल्यू ज़्यादा और पीई रेशियो कम होना चाहिए।
बुक वैल्यू का मतलब ये होता है कि अगर कल को मान लीजिए कंपनी डूब जाती है, दिवालिया हो जाती है, तो आपको बुक वैल्यू के हिसाब से रुपये लौटाए जाएंगे, इसलिए बुक वैल्यू कंपनी का ज़्यादा होना चाहिए। और उससे भी अच्छी बात यह है कि कंपनी हर एक साल डिविडेंड देती है। एक तो मतलब छोटी कंपनी है, उसके बाद भी साल दर साल यह कंपनी डिविडेंड देती है, साल में एक बार यह कंपनी डिविडेंड देती है। पिछले साल सितंबर 2021 में इसने डेढ़ रुपया प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड दिया था, यानी कि एक शेयर पर इस कंपनी ने डेढ़ रुपया दिया था। छोटी कंपनी होने के बावजूद हर साल डिविडेंड देती है, यह कोई कम बात नहीं है। अगर आप डिविडेंड लवर इस कंपनी को चूज कर सकते हैं, इसके शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, अगर साल दर साल आपको डिविडेंड से पैसा कमाना है तब। तो यहाँ तक तो बातें आप समझ गए, सुनकर काफ़ी अच्छा लगा। लेकिन अब हम लोग देखते हैं कि फंडामेंटली कंपनी कितना स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि यह भी जानना काफ़ी जरूरी है। तो देखिए कंपनी का जो रेवेन्यू है वो क्वार्टर टू क्वार्टर इंक्रीज कर रहा है, यानी कि जो कंपनी का सेल्स है वो हो रहा है हर क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़िया हो रहा है। लेकिन रेवेन्यू इंक्रीज कर रहा है उसके बावजूद प्रॉफिट में गिरावट है। दिसंबर तिमाही के रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें प्रॉफिट में हल्का गिरावट हुआ है। असेट्स देखेंगे कंपनी की जो खुद की संपत्ति होती है तो वह इंक्रीज कर रहा है, साल दर साल कंपनी की संपत्ति बढ़ रही है, जो कि पॉजिटिव साइन है। और कंपनी के ऊपर जो कर्जा है वह भी डिक्रीज हो रहा है, तो कर्जा साल दर साल कम होना चाहिए, तो इसमें कर्जा कम हो रहा है, यह भी अच्छी बात है। प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ है, हालांकि क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा तो उसमें अनुमान है प्रॉफिट में अच्छा खासा बढ़ोतरी देखने को मिले। और इसमें सबसे मज़ेदार बात यह है कि विदेशी जो निवेशक होते हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर होते हैं, उनकी हिस्सेदारी इसमें अच्छी खासी मात्रा में है, दो पॉइंट छः आठ प्रतिशत एफ I I वाले हैं। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी भी लगभग पैंतालीस प्रतिशत के आसपास है, पब्लिक की हिस्सेदारी बावन पॉइंट चार जीरो प्रतिशत है। तो देखिए होल्डिंग्स पैटर्न के मामला में भी कंपनी ठीक है। अब अगर बात करें ओवरऑल इस कंपनी में हमें करना क्या है, तो समझिए अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर्स हैं तो आप ज़्यादा नहीं दो तीन साल इसको होल्ड कीजिए, दो तीन साल में कंपनी अच्छा रिटर्न आपको कमा कर दे सकती है। हालांकि फिर भी आपको इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, है तो पेनी स्टॉक ही, मतलब छोटी कंपनी है, इसलिए आपको इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट नहीं करना। भले कंपनी अभी कितना हो अच्छा लग रहा है इसका बात सुनकर, फंडामेंटल देखकर, लेकिन आंख बंद करके इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है आपको कि समय समय पर प्रॉफिट बुक करते रहिए। प्रॉफिट बुक करते रहना पेनी स्टॉक में छोटी कंपनी में काफ़ी जरूरी है, क्योंकि स्टॉक मार्केट में देखिए कुछ फिक्स नहीं होता है, कभी भी कुछ भी संभव है। इसलिए अगर आपको इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो समय समय पर अपना प्रॉफिट बुक करते रहिए। और प्रॉफिट बुक करने का क्या मतलब है, आपका जितना इन्वेस्टमेंट है, जितना रुपया आप इसमें लगाए हैं, कम से कम उतना रुपया निकाल लीजिए, बाकी जो प्रॉफिट हुआ है उसको उसमें पड़े रहने दीजिए। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है मन में तो हमसे comment में पूछ सकते हैं। बाकी पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।